नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। हम अपने चैनल Classy look पर आप लोगों का स्वागत करते हैं। आज हम आ गए हैं हेयर कटिंग की वीडियो के साथ, और वो भी dry hair cut video के साथ। विदाउट कटिंग सीट के आप हेयर कटिंग कैसे कर सकते हैं उसका बहुत ही इजी तरीका इस वीडियो में शेयर है। तो आप लोग इस वीडियो में लगातार बने रहिएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए हमारे क्लाइंट के हेयर हैं, काफ़ी खूबसूरत हेयर हैं, लॉन्ग हैं और घने भी हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा उसमें वेव है और नीचे से थोड़े से बाल रफ हैं। एंड पॉइंट जो है हेयर का थोड़ा रफ है, तो उसे हमें कट करके हेयर को बिल्कुल स्ट्रेट करना है। तो सबसे पहले हम कटिंग करने से पहले स्ट्रेट करेंगे, क्योंकि बाल थोड़ा वेव है इसलिए हमें स्ट्रेट करना काफ़ी ज़रूरी है। जब स्ट्रेट हो जाएंगे हेयर तो बिल्कुल सारे बाल सीधे हो जाएंगे और आप जब कटिंग करेंगे तो सारे हेयर बहुत अच्छी तरह से कटिंग होंगे और हेयर बहुत ही अच्छा कटेगा और फाइनल लुक बहुत ही खूबसूरत आएगा। तो उसके लिए सबसे पहले सारे हेयर को अच्छी तरह से आपको स्ट्रेट कर लेना है, जो भी वेव है उसको ख़त्म कर लेना है। और लास्ट में आप देखेंगे एंड पॉइंट पे जितने रफ हेयर हैं वो बाहर की तरफ आ चुके हैं और उन्हें कट करके निकालना है। जितने एक्स्ट्रा हेयर है बस उसे ही कट करना है, उससे ज़्यादा हमें कट नहीं करना है। तो इसके लिए आपको क्लाइंट की मंजूरी लेनी है और सारे हेयर को बैक साइड लेके आना है और वहाँ पे आपको फिंगर में होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद आप सीज़र को मूव कीजिए हल्का हल्का और आप देखेंगे कि आपकी कटिंग बहुत अच्छे से हो चुकी है। कटिंग करने के बाद आपको थोड़ा थोड़ा साइड के हेयर को ट्रिम करना है। उसके लिए आप कॉम को ऊपर की तरफ रखिए और नीचे की तरफ लेकर आइए, फिर हल्का सा टर्न करके आपको थोड़ा थोड़ा एंड पॉइंट को कट कर लेना है और वो भी दोनों साइड साइड के हेयर को, बीच के हेयर को नहीं टच करना है, साइड वाले हेयर को लेना है और उसको कट कर लेना है। फिर लास्ट में आप फिंगर में लीजिए और हल्का सा जो भी एक्स्ट्रा हेयर आ रहा है उसे कट कर लीजिए। तो आप देखिए कि कटिंग काफ़ी खूबसूरत दिखाई दे रही है और हम लोग की कटिंग कंप्लीट भी हो चुकी है। और ये कटिंग आप सभी के रिक्वेस्ट पे बनाई जा रही है, क्योंकि आप लोगों का रिक्वेस्ट आया था कि dry hair cutting करें और विदाउट कटिंग सीट के, और कटिंग करने के बाद फ्लोर भी दिखाएं। तो इस वीडियो में हमने फ्लोर भी दिखाया हुआ है कि कट करने के बाद जो हेयर बाद जो हेयर फ्लोर पे आते हैं वो किस तरह दिखते हैं, उसे किस तरह से क्लीन करना होता है। तो ये सारी चीज़ इस वीडियो में कंप्लीट करने की कोशिश किए हैं। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो और ये हेयर कटिंग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा।
और आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो लेकर हम आते रहते हैं। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। और आप मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप हमें फॉलो कर लीजिएगा। और भी किसी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बताइएगा, ज़रूर उसको आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे, शेयर करने की कोशिश करेंगे। तो तब तक आप लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। तो आप देख सकते हैं कि हेयर कट करने के बाद जो हेयर फ्लोर पे बिखर जाते हैं तो उन्हें हम लोग किस तरह से क्लीन करते हैं। हर कटिंग के बाद हेयर को क्लीन करना काफ़ी ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर फ़ैन आप चला रहे हैं और हेयर कटे हुए हैं, फर्श पे पूरे बिखरे हैं, तो वो चारों तरफ से बिखर जाते हैं। तो कटिंग करने के जस्ट बाद फ्लोर को क्लीन करना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो इस तरह से हमें क्लीन करना है फ्लोर को। और क्लीन होने के बाद आप देख सकते हैं कि फ्लोर कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है।
उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार एंड बाय बाय।